अस्सलाम अलेकुम क्लास पॉर्थ आई होप यू आल आर फाइन प्रीवियस लेक्षर में दी हमारा परसंटेज चैप्टर की कॉपी वर्किंग और बुक वर्किंग दोनों वाइंट अपना नेया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर 8 मेजर्मेंट सबसे पहले मैं आप लोगों को इसका इंट्रोडक्शन देती चलों कि मेजर्मेंट में हमें पढ़ेंगे क्या क्या मेजर्मेंट का बेसिकली मतलब होता है नापना किसी बीचीज को चाहिए वह लंबाई हो या वजन हो या टाइम हो सभी हर चीज को मेजर्मेंट मेंहों सबसे पहले मैं पता दु Cake अगर हम लैंच के लिए क्या यूफर और मिनट होता है capacity याणि लीटर होता है और मिली लीटर होता है शही कि पैसटी याखी मे कितने ग्राम होते हैं एंक दो कितने मिली लीटर होते हैं और घंटे में कितने थी इस सबसे पहले, मैं आज से बहुता मिली मीटर के पढ़ाऊंगे तो जस्स मिआ आप को इसी कीorm नबंचंट याद्ट कराऊंगे याद रखेएगा, 1 सेंति मीटर is equals to 10 मिली मीटर सही, एक सेंति मीटर में 10 मीली मीटर होते हैं, इस सेंति मीटर में 10 मीली मी ہے की conversion याद कराऊंगे याद रखेगा 1 cm is equal to 10 mm सही एक सेंटीमीटर में 10 mm होते हैं अगेन बोल लिए हूं एक सेंटीमीटर में 10 mm होते हैं अगर आप लोगों ने स्कूल स्केल देखा हो सिंपल यह मेरे साथ साथ 3456789 ten साथ यह चुक्या यहां सेछे लिंग यहां से लेकर यहां तक साथ 0 से ले 1 यह सेंटीमेटर इसके बीच में छोटी- leaders you know यह मिली मीटर कला किया इस लाइं मिली मेर्झ को यह लाइन bes cats貌र चोटी-चोटी-चोटी सी लाइं होती है सबसे पहले मैंने सवाल कॉपी करें 8 cm 1 mm सवाल में करना क्या है करना क्या है कर दोनों को एड कर लेंगे हम अच्छा करना क्या है कि पदाए कि एक कई मीटर में कितने हो था एंगे कर दूगी टेन से क्यूंकि एक का रही हूं किउओ कि एक सेन्टीमीटर में 10 mm होते और cm बढ़ा है mm छोटा है जब बड़े यूनिट से देखो अगें cm बढ़ा है mm छोटा है बड़े से जब मैं छोटे की तरफ जाओंगी न जब बड़े यूनिट से छोटे की तरफ जाओंगी तो Convergen यानि Multiplyer का 10 लगाऊंगी और जब नंबर 2 पे मेरे पास है 15 cm और 7 mm अगें 15 को मुझे 15 cm को मिली मीटर में जाओंगी तो 15 को Multiplyer कर दूंगी 10 से और मिली मीटर आगे और यह पिलस का 7 mm इसे मैं क्या कर लूँगी एट कर लूँगी अब 15 को 10 से मल्टिपल करने 15 को 10 से मल्टिपल करूंगी आंसर आगे मेरे पास 157 mm मेरे पास टोटल किसमें आगे आंसर मिली मीटर में आगे अब आ जाते हैं क्वेशन नंबर 2 पे Convert these Length into centimeter and millimeter सही पीछे मैंने क्या कर रहा सेंटीमीटर में दी हुई थी मैंने टोटली मिली मीटर में लेकर आई अब मिली मीटर में दी हुई है इसको सेंटीमीटर में दो में ब्रेक करना है सही पहले सेंटीमीटर में अब मिली मीटर में सही सिंपली क्या करूंगी मैं 23 मिली मीटर में क्या कर दो में इस वैलिए को ब्रेक कर लिया 20 में त्विनमितर में जां और 2006 मृलिमेतर न उससेंटि मीटर में जायँ धुलिया मेंने त्विनुर नहीं ने जा यह ईदा हैं टिवाइड कर में 10 से 10 क्यों रख रहे हुं क्योंकि एक सेंटी में में 10 मिलमीटर होते हैं अच्छा मैं उसमें सेंटी मीडर में आउंसर रहा वो किस नहीं मायगा सेंटी मिडर में सही 68 है again 168 millimeter है इसको break कर دूूगी पहले किसमें break करूँगी one sixty में सही पहला one sixty में break करआ दूसरा में रेट में break कर दिया कि again one sixty को किससे division में then जब मैं one sixty को then letsaci divided करूँगी तो answer किसम आजागा सेंटी मीट्र में साही और eight millimeter मेरे पास as it is रह जाएगा अब क्या करेंगे हैं इसको डिवाइट करेंगे 10 और 16 10 बंजा 10 6 में से 0 गया 6 अब मैंने यह क्या कर रहा है यह वाला 0 नीचे को आप कॉपी कर दिया 10 6 आ 16 आंसर क्या है मेरे पास 16 16 cm और 8 mm यह मेरे पास क्या है simple answer दो सवाल करा हैं जिसमें मैंने एक पहले बारे सवाल में totally mm में change करना बताया और दूसरे बारे सवाल में mm को cm में किस तना change करते हैं I hope आपको समझ आ गया होगा अला हाफिस